आज की खबर भारत के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाती है क्योंकि जैसे ही पीएम मोदी अमेरिका विजिट पर जाते हैं, वैसे ही वो सभी देश भारत का सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं, खासकर यूएनएससी में परमानेंट सीट के लिए, जो कि अभी तक भारत का विरोध कर रहे थे। और सिर्फ भारत का सपोर्ट नहीं किया जा रहा, बल्कि भारत ने भी अपनी धमक के साथ यूनाइटेड नेशंस में अपनी बात रखी है और कहा है कि आज़ादी के सतहत्तर साल हमने पूरे कर लिए हैं और अब भारत पुराना भारत नहीं रहा कि आप किसी भी तरीके से हमें चलाने की कोशिश करेंगे। खबर बहुत इंपॉर्टेंट हो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पांच इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय खबरें आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और हमें सपोर्ट करने के लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सबसे पहले अमेरिका ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, जिसे हम UNSC United Nation Security Council के नाम से जानते हैं, वहां पर अब भारत का समर्थन करना शुरू कर दिया है। और यह समर्थन अमेरिका बहुत सोची समझी साजिश के तहत कर रहा है, क्योंकि अमेरिका भी इस बात को जानता है कि अगर भारत रशिया के साथ और ज़्यादा झुक गया तो जो ब्रिक्स कंट्रीज हैं कहीं ना कहीं यूएनएससी पर भारी पड़ जाएंगे। लेकिन अमेरिका कुछ बोल पाता उससे पहले भारत ने अपना जवाब रख दिया। भारत ने कहा कि हम तो लंबे समय से कह रहे हैं कि भारत, जापान, जर्मनी जैसे देशों को यूएनएससी में परमानेंट सीट दी जानी चाहिए। और वैसे ही अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन इस बात पर अपना स्टेटमेंट देते हैं। वो कहते हैं, वाकई अब समय आ चुका है कि उन सभी छोटे बड़े देशों को इसमें शामिल किया जाए जो इस समय आर्थिक रूप से मजबूत हो रहे हैं, और उन देशों को भी शामिल किया जाना चाहिए जो आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा गरीब हैं, क्योंकि जब हम एक साथ सभी को लेकर के चलेंगे तभी दुनिया को नई डायरेक्शन में ले जाया जा सकता है। साथ ही ब्लिंकन ने कहा कि इसका प्रभाव पूरे जियोपॉलिटिक्स पर, पूरी दुनिया पर पड़ने वाला है, क्योंकि अब जो पुराने स्टैंडर्ड्स हैं, यानी कि जो परमानेंट पांच मेंबर्स हैं, उनकी जगह नए लोगों को लाया जाए। और सबसे पहले तो यहाँ पर भारत को शामिल करना चाहिए। भारत टॉप फाइव इकोनॉमी में शामिल है, लेकिन जब बात आती है इंटरनेशनल पावर्स की तो भारत को आखिर पीछे क्यों रखा जा रहा है। लेकिन ये सारी बातें सुनकर के भारत भी चुप नहीं रहा और उसी समय भारत ने अपनी बात रखनी शुरू कर दी। असल में भारत ने कहा कि भारत ने रूस यूक्रेन युद्ध पर यूएन के अंदर अपनी वोटिंग के दौरान किसी भी पक्ष का समर्थन नहीं किया और इसी वजह से जो कई विकासशील देश हैं उनको अपनी आवाज़ बुलंद करने का मौका मिला, क्योंकि अगर इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में अगर भारत किसी भी एक देश के साथ चला जाता तो डेफिनेटली जियोपॉलिटिक्स में इसकी वजह से काफी बड़ा इंपैक्ट पड़ सकता था। और पीएम मोदी खुद इन चीजों को न्यूट्रलाइज करने के लिए रूस जाते हैं, उसके बाद यूक्रेन विजिट पर जाते हैं और इससे दुनिया को एक नया मैसेज गया है। और इस बयान के सामने आते ही कई एक्सपर्ट्स ने ये मानना शुरू कर दिया कि 1945 का टाइम दूसरा था, अब 2024 चल रहा है, अगर भारत को यहाँ पर पीछे रखा गया तो डेफिनेटली एक बड़ी गलती हो सकती है। भारत आज जिस स्केल पर है, खासकर इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, इसीलिए भारत को इस संगठन में शामिल करना जरूरी है। अगर आप यहाँ पर अमेरिका की चाल को देखेंगे तो एक लंबे समय से अमेरिका खुल करके भारत का सपोर्ट नहीं कर रहा था और अगर कोई देश भारत का सपोर्ट करने की कोशिश भी करता था तो उसे पीछे से धमकाया जाता था। लेकिन आज ब्रिक्स को लेकर के भारत इतना ज़्यादा पॉजिटिव हो चुका है, इसीलिए अमेरिका चाहता है कि भारत को किसी न किसी तरीके से अपने इस पाले में शामिल किया जाए। बाकी आप कमेंट्स में बता सकते हैं कि यूएनएससी में भारत को परमानेंट सीट मिलने से भारत को फायदा होगा या फिर नुकसान। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो प्रधानमंत्री मोदी जैसे ही अमेरिका में अलग अलग बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनीज, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की हो, सेमीकंडक्टर की हो या फिर प्योर इलेक्ट्रॉनिक्स की, इन सभी के सीईओज के साथ मुलाकात करते हैं। और जैसे ही वो मुलाकात करते हैं, अगले कुछ घंटों में इन बड़ी बड़ी कंपनीज ने भारत में इन्वेस्टमेंट को लेकर के बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है। और इसी मीटिंग से मेनली दो कंपनीज का नाम सामने निकल कर आया है। फर्स्ट is Google and दूसरी है एनवीडिया। एनवीडिया आज ग्राफिक कार्ड हो, प्योर इलेक्ट्रॉनिक्स हो, इन सभी में किंग बनी हुई कंपनी है। आज ग्लोबल मार्केट का करीब 88% जीपीयू सेगमेंट इसी कंपनी के हाथ में है और अगर ये कंपनी अपनी इंडस्ट्री को लेकर के कोई भी माइनर सा भी चेंजेस करती है तो इसका इंपैक्ट जियोपॉलिटिक्स में पड़ जाता है। और इसीलिए अब कंपनी ने कहा है कि एआई मैन्युफैक्चरिंग हो या फिर cloud computing, even semiconductor manufacturing, इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जल्द ही भारत के अंदर बड़ी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ऑलरेडी कंपनी ने भारत में इन्वेस्टमेंट को लेकर के अपनी कई प्लान्स तैयार कर रखे हैं, लेकिन यहाँ पर नई इन्वेस्टमेंट पर बात की जा रही है। सेम यही फंडा गूगल के साथ भी है। गूगल का कहना है कि भारत जिस तरीके से डिजिटल इंडिया के विजन के साथ आगे बढ़ रहा है, भारत में इन्वेस्टमेंट की बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज हैं और जो भी electronic companies, technology companies Bharat में इन्वेस्टमेंट करेंगे, that is a very big market कि यहाँ से उन्हें प्रॉफिट भी होगा और मार्केट को भी एक्सपेंड करने में काफी ज्यादा मदद मिलेगी। करोड़ों यूजर्स का डेटा होगा इनके पास, ये अपनी मशीनों को और ज्यादा ट्रेन कर पाएंगे, जिसकी वजह से इनके ही जो प्रोडक्ट है लाइक गूगल के तमाम product, work space, Google browser, इन सभी का इस्तेमाल इनडायरेक्टली भारत के अंदर और ज्यादा बढ़ पाएगा। तो ये कुछ स्ट्रेटजीज इन कंपनीज ने बना ली है भारत के अंदर इन्वेस्टमेंट प्लान को लेकर के। थर्ड इंपॉर्टेंट अपडेट भारत और चीन से सामने निकल के आ रही है, जहां पर चीन को अब उसी की भाषा में जवाब देने की तैयारी भारत ने करनी शुरू कर दी है। असल में भारतीय सैनिकों को अब चीनी लैंग्वेज सिखाई जा रही है। आपको बता दें, कुछ दिनों पहले ही खबर सामने निकल के आई कि जैसे ही अजीत डोभाल जी चीन के विदेश मंत्री के साथ रूस में मुलाकात करते हैं, उसके कुछ घंटों बाद लद्दाख से चीन ने अपनी सेना को वापस बुला लिया। लेकिन सिचुएशन अभी भी पूरी तरीके से कंट्रोल में नहीं है, क्योंकि चीन जब भी कुछ पीछे हटने की कोशिश करता है तो उसके बाद चीन के दिमाग में कोई ना कोई नई खुराफात चलती रहती है। इस बार भी कुछ ऐसा देखा जा सकता है, इसीलिए चीन ने लद्दाख से हटकर के अरुणाचल प्रदेश के पास अपनी पोजीशन और ज़्यादा स्ट्रांग करनी शुरू कर दी है। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए सेना के लोगों को अब चाइनीज लैंग्वेज सिखाई जा रही है, जिससे आसानी से ये पता किया जा सके कि चीन के लोग क्या स्ट्रेटजीज तैयार कर रहे हैं। असल में कई वायरलेस एंड कम्युनिकेशन डिवाइसेस का इस्तेमाल किया जाता है बॉर्डर के उस पार लोगों की बात सुनने के लिए, लेकिन कई बार जो भारत के पास डिकोडर्स हैं उनकी भाषा को डिकोड करने के लिए वो सही तरीके से या फिर इफेक्टिव वे में काम नहीं करते। ऐसे में क्यों ना हम डायरेक्ट लैंग्वेज को सीख लें, ताकि डायरेक्ट लैंग्वेज को सुन करके हम उसे अपने आप से ही समझ जाएं। तो बीच में जो ट्रांसलेशन का प्रोसेस है ये बच जाएगा, प्रोसेसिंग होने में जो टाइम लग रहा है बच जाएगा और एग्जैक्टली और इफिशिएंटली यहाँ पर एक्शंस लिए जा सकते हैं। बाकी सेना के इस प्रयास पर आप क्या सोचते हैं कमेंट्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो भारत, चीन और अमेरिका से सामने निकल के आ रही है, जो सुनना आपके लिए बहुत जरूरी है। असल में भारत का लद्दाख हो या फिर नॉर्थ ईस्ट, यहाँ पर जो घुसपैठी है बहुत ज्यादा आम हो चुकी है और इसी चीज को कंट्रोल करने के लिए अब अमेरिका ने भारत का साथ देना शुरू कर दिया है। और अब अमेरिका ने एक तरीके से डायरेक्टली कहें या फिर इनडायरेक्टली उन सभी हमारे पड़ोसी देशों को समझा दिया है कि भारत में घुसपैठ करने की कोशिश ना की जाए, नहीं तो अंजाम बुरे भुगतने पड़ सकते हैं। असल में ये बयान किसी छोटे मोटे व्यक्ति ने नहीं बल्कि भारत में अमेरिकी राजदूत एरिक गारसेटी की तरफ से दिया गया है। उन्होंने बिना चीन का नाम लिए हुए इस बात को कह दिया और सीधे इंटेंशन यहाँ पर चीन का है। और ज़्यादा डिटेल्स की बात की जाए तो प्रधानमंत्री मोदी अमेरिका दौरे से भारत वापस लौट रहे हैं। इस बीच कई ऐसी मुलाकात की गई हैं अलग-अलग चीज़ों को लेकर के और कई सीक्रेट मीटिंग्स भी की गई हैं ताकि नेशनल सिक्योरिटी को और ज़्यादा इन्हेंस किया जा सके। और इसी बीच अमेरिकी राजदूत एरिक गारसेटी ने बिना चीन का नाम लिए हुए सीधे-सीधे चीन, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव जैसे सभी देशों को समझा दिया कि अभी आप चीन के कर्ज के तले दबे हैं, लेकिन कोशिश करिए कि चीन से कम से कम कर्ज लिया जाए, नहीं तो आपके हालात और ज़्यादा बुरे हो जाएंगे। और अगर आप भारत की तरफ उठने की कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली हम यहाँ पर इन्वॉल्व हो जाएंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो अब शायद पुतिन को एक बड़ा धोखा मिलने वाला है। असल में तुर्की के खलीफा एर्दोगन अब अमेरिका से F thirty five fighter jets खरीदने वाले हैं, लेकिन इसके बदले वो रूस की तरफ से खरीदे गए एस-400 एयर डिफेंस सिस्टम अमेरिका को दे सकते हैं। और ये बात अपने आप में इतनी ज़्यादा शॉकिंग हो जाती है क्योंकि अगर ये टेक्नोलॉजी अमेरिका के हाथ में लग गई तो अमेरिका इसे पूरी तरीके से डिकोड कर लेगा और अमेरिका इसके नए नए तोड़ निकाल लेगा, जिसके बाद वो सभी देश जो रूस के आसपास है, जहां पर रूस अपने इसी एयर डिफेंस सिस्टम के माध्यम से उन देशों से खुद को प्रोटेक्ट करता है, अमेरिका रूस पर आसानी से हमला कर सकता है। लेकिन अभी इस पर बातचीत शुरू हुई है और अगर ऐसा कुछ होता है तो डेफिनेटली बहुत बड़ा इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा ग्लोबल डिफेंस इंडस्ट्री में। लेकिन अमेरिका कुछ बोल पाता उससे पहले भारत ने अपना जवाब रख दिया। बाकी क्या कुछ सोचते हैं आप इन सभी खबरों पर हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।